एक बार डॉक्टर न्यूटन जब न्यूयॉर्क सिटी में अपना भाषण दे रहे थे तो वहीं बैठी एक दर्शक महिला ने डॉक्टर न्यूटन से एक सवाल किया। उन्होंने कहा कि क्या आप मानते हैं कि बिल्लियों में भी आत्मा होती है? इस पर डॉक्टर न्यूटन ने उनसे पूछा, क्या आपने बिल्लियाँ पाल रखी हैं? इस पर उस महिला ने तो कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उसके साथ बैठी उसके मित्र ने कहा, चार। उस महिला ने चार बिल्लियाँ पाल रखी थी। इस पर डॉक्टर न्यूटन ने कहा कि इस संसार में जितने भी पशु प्रेमी हैं, उनमें से मुझे उनके प्रति सबसे ज़्यादा सतर्क रहना होगा जिनके पास बिल्लियाँ हैं। आगे उन्होंने कहा कि उन्होंने आज तक किसी बिल्ली को तो सम्मोहित नहीं किया है, इसलिए मैं व्यक्तिगत रूप से तो कोई दावा नहीं कर सकता। न्यूटन के इस जवाब पर वो महिला बिल्कुल खुश नहीं हुई। वो तब तक खुश नहीं हुई जब तक डॉक्टर न्यूटन ने ये नहीं कहा कि मैं तो नहीं, लेकिन मेरे कुछ माध्यम हैं जो पशुओं से बहुत प्रेम करते रहे हैं, उन्होंने आत्मालोक में पशुओं के विषय में कुछ बताया है। इस विषय में हर धर्म के अपने अपने विचार हैं। कुछ मानते हैं कि जंतुओं में भी वैसी ही आत्माएँ होती हैं जैसे कि मनुष्यों में, और जैसे यहूदी धर्म है वो मानते हैं कि अलग-अलग स्तर की आत्माएँ होती हैं, मनुष्यों में अलग स्तर की होती है, जानवरों में निम्न स्तर की होती है। जैसे कि मुस्लिम धर्म है उसमें ये माना जाता है जानवरों में आत्माएँ तो होती हैं लेकिन वो अमर नहीं होती, वो लोग ये मानते हैं। और वो इसलिए क्योंकि वो सोच समझकर स्वर्ग और नर्क के बीच में बुद्धिमानी के साथ चुनाव नहीं कर सकती। अगर ईसाई धर्म की बात की जाए तो वो सिर्फ जो मनुष्य बहुत धर्म अनुरूप चलते हैं, सिर्फ उन्हीं की आत्मा को अमर मानते हैं। वैसे तो आप जो भी ऊर्जा जीव जंतुओं को देते हैं वो आपको वापस लौटाते हैं। आप उन्हें डांटते हैं तो वो भी थोड़ा सा क्रोध प्रदर्शित करते हैं, आप उन्हें प्रेम करते हैं तो रिटर्न में वो भी आपको प्रेम करते हैं। तो जो ऊर्जा आप दे रहे हैं वो वही ऊर्जा आपको रिटर्न कर रहे हैं। लेकिन ये जो ऊर्जा को रिटर्न करने की भी प्रक्रिया है ये भी जानवर के व्यक्तित्व पर निर्भर करती है। अब ये तो हमें पता है कि जानवरों में भी विचार करने की क्षमता है, क्यों? वो भी हंसते रोते हैं, वो भी फील करते हैं, लेकिन उनके विचार की श्रेणी क्या होती है ये कह पाना मुश्किल है। शायद खाना पीना सोना इससे आगे शायद ही होती हो, या हो भी सकती है, क्योंकि आपने चिड़ियों को, जानवरों को लड़ते हुए भी देखा होगा। अब जैसे कुत्ते होते हैं वो वफादार किस्म के होते हैं, बिल्लियाँ होती हैं वो बहुत चतुर होती हैं, जैसे डॉल्फिन जैसी मछलियाँ होती हैं वो तो आवाज़ की, जैसे मनुष्य बोलते हैं उनकी आवाज़ की भी नकल कर सकती हैं।
किसी डूबते हुए को बचा भी सकती हैं, उनमें इतनी भी समझ होती है। अब ये तो हम जानते हैं, जो भी लोग जानवर पालते हैं उन्हें पता है कि उनके अंदर भी हर तरह की अनुभूतियाँ होती हैं और उनका मालिक क्या चाहता है उसकी ज़रूरत के प्रति भी वो बहुत समझदार होते हैं। कुल मिला के जानवर भी चेतन प्राणी हैं, उनमें भी स्वाभाविक अनुभूतियाँ होती हैं और अगर पशुओं के पास विचार करने की क्षमता है तो उनके पास निश्चित ही एक अपनी व्यक्तिगत ऊर्जा भी है। जो डॉक्टर न्यूटन के माध्यम रहे हैं उन्होंने जो बताया, उन्होंने कहा कि जानवर भी आत्मिक ऊर्जा रखते हैं, लेकिन ये मानव की आत्माओं के समान नहीं होती। जैसे डॉक्टर न्यूटन का किमोई नाम का एक माध्यम था जिसके पास बहुत सारे जानवर थे, कुत्ते, बिल्लियाँ, घोड़े। उसे जानवरों से बहुत प्रेम था, शायद वो कई जन्मों से जानवरों से लगाव रखता आया होगा। तो उसने एक बात कही और ये बात सही भी प्रतीत होती है क्योंकि एग्जैक्टली इसी तरह की बात जीवात्मा जगह का जगत की नियम इस बुक में भी कही गई है। ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया है, बहुत थोड़ा बताया गया है, सिर्फ इतना कि उनका लोक अलग होता है और मनुष्यों का लोक अलग होता है। स्वाभाविक रूप से अलग होता होगा क्योंकि जानवरों का जो कर्म संबंधी नियम है स्वाभाविक रूप से वो बिल्कुल अलग होते होंगे हम मनुष्यों से। हमारे लिए हिंसा करना पाप हो सकता है, लेकिन उन उनके लिए हिंसा करना एक सीमा तक पाप नहीं होता होगा। ये प्रकृति के बैलेंस करने का तरीका है। आगे वो किमोई ने जो बताया, उसने कहा कि जो मनुष्यों की आत्माएं हैं वो अलग होती हैं, जो जानवरों की आत्माएं हैं वो अलग होती हैं, और जो अवकाश का वक्त होता है, जैसे मनुष्य धरती पर आकर आनंददायी वक्त गुजारना पसंद करते हैं, इसी तरह से सोल वर्ल्ड में रहते हुए वो अपने जो जानवर हैं उनके साथ भी अवकाश का वक्त गुजार सकते हैं। लेकिन एक फ़र्क होता है। फ़र्क ये कि जानवरों की दुनिया अलग है, उनका सोल वर्ल्ड अलग है, मनुष्यों का सोल वर्ल्ड अलग है। तो मनुष्य जानवरों के सोल वर्ल्ड में नहीं जा सकते। लेकिन जो जानवरों की संरक्षक आत्माएं होती हैं, आप उन्हें जो मर्जी नाम दीजिए, आप उन्हें जानवरों के मार्गदर्शक कहिए या गुरुजन कहिए, जो मर्जी नाम दीजिए, उन्हें खोजी कहा जाता है। तो पहले खोजी को कहा जाता है कि हम अपने जीव से, जानवर से मिलना चाहते हैं। उसके बाद खोजी उस पालतू पशु को ढूंढता है। इसमें एक बहुत अजीब बात भी कही डॉक्टर न्यूटन ने, जब किमोई सम्मोहन की अवस्था में थे तो उन्होंने पूछा कि इसका अर्थ है कि खोजी को तुम्हारे पालतू पशु को ढूंढना होता है जो ऊर्जा से निर्मित नहीं है, जैसा कि तुम अपने बगीचे में एक पौधे के साथ कर सकते हो। इस पर किमोई का जवाब था, हाँ बिल्कुल। जैसे माली को बोलते हैं ना कि हमें वो वाले फूल चाहिए, वो वाला पौधा चाहिए, तो माली पूरे बगीचे में उसे पता होता है वो वाला पौधा कहाँ पर है। बस इसी तरह से खोजी होते हैं।
आगे जब न्यूटन ने उससे पूछा कि किमोई, क्या पशुओं में आत्मा होती है? इस पर उसका जवाब था, हाँ बिल्कुल, लेकिन अनेक प्रकार की। एक बिल्कुल स्वाभाविक सवाल, पशुओं की आत्मा और मनुष्यों की आत्मा में फ़र्क क्या है? ये डॉक्टर न्यूटन ने पूछा किमोई से। तो उसने जो उत्तर दिया, ध्यान दीजिएगा उसके उत्तर पर, सभी जीवों की आत्माओं के विभिन्न गुण होते हैं। जानवरों की आत्माओं के ऊर्जा कण छोटे होते हैं और कम मात्रा में, और मानव आत्माओं के समान जटिल और बहुपक्षीय नहीं होते हैं। ये चीज़ तो बिल्कुल स्वाभाविक लगती है ना। जानवरों का सोचने का स्तर, जीवन जीने का स्तर इतना जटिल थोड़े है जितना हम मनुष्यों का है। हमारी ऊर्जा ज़्यादा जटिल है, जानवरों की नहीं। अब पता नहीं, हम तो अपने आप को सुपीरियर कहते हैं, पर क्या पता शायद जानवर मानसिक और भावनात्मक रूप से हमसे ज़्यादा शांत और खुश रह सकते होंगे। अगला सवाल था कि इंसानों और पशुओं की आत्माओं के बीच में कौन सा मेन अंतर है, तुम कैसे बता सकते हो? अब जो उसने जवाब दिया उसका जवाब था कि आकार और क्षमता, ये तो मुख्य अंतर है ही, ऊर्जा के आकार और क्षमता में अंतर तो है ही। इसके अलावा जो पशु होते हैं उनमें अहं की भावना नहीं होती, अपनी इंडिविजुअल पहचान की भावना जिसे हम कहते हैं ना, वो नहीं होती। और वो अपनी पहचान के विषय में बहुत ज़्यादा मतलब अभिभूत भी नहीं होते उससे। अब हम हैं, हम लोग अपनी व्यक्तिगत पहचान के साथ बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं, वो नहीं होते। वो बहुत ईजिली वातावरण को स्वीकार कर लेते हैं, उसके साथ घुल मिल जाते हैं। हम मानव ऐसे नहीं होते ना। हम इंसानों को तो दूसरे पर नियंत्रण करना है, अपने आप को सुपीरियर साबित करना है, तो हम लोग इस चीज़ के लिए दूसरे पर नियंत्रण करने के लिए संघर्ष करते रहते हैं। ये चीज़ जानवरों में नहीं है। उनका संघर्ष तो बस जीवन यापन के लिए होता है। किसी दूसरे जीव के साथ अगर उनका संघर्ष है तो वो भी उनके जीवन यापन से जुड़ा हुआ होगा, ना कि उसके ऊपर नियंत्रण करके उसको अपना गुलाम बनाना है या मैं सुपीरियर हूँ साबित करना है, ऐसा नहीं होता ना। अब वैसे तो डॉक्टर न्यूटन को पता ही था, लेकिन फिर भी जानबूझ के वो कई बार सवाल करते हैं। तो उन्होंने फिर से सवाल किया कि आत्मा लोक में जैसे जानवरों का अपना अधिकार क्षेत्र है, अब वही वाली बात है, मछलियों का अपना जीवन होता है पानी में, उसमें हमारा इंटरफेरेंस नहीं है, उनका धरती के जीवन पर इंटरफेरेंस नहीं है। इसी तरह से जानवरों का अपना सोल वर्ल्ड है, मनुष्यों का अपना है, दोनों में कोई, तो तुम कैसे उनके अधिकार क्षेत्र में जाते हो, जबकि उन्हें पता है कि वो नहीं जाता, फिर भी ये सवाल किया।
इस पर किमोई का जवाब था कि जब हम जानवरों की शारीरिक अस्तित्व में भागीदार होते हैं तो फिर उनके मानसिक अस्तित्व में क्यों नहीं हो सकते? हाँ ठीक है, जब धरती पर हमारा और उनका संबंध हो सकता है, ये संभव है, तो सोल वर्ल्ड में क्यों नहीं हो सकता? वो क्यों असंभव है? ऊर्जा का एक्सचेंज ही तो हुआ है ना। अच्छा, बात सिर्फ जानवरों पर ख़त्म नहीं होती। उसने एक कदम और आगे बढ़ के बोल दिया कि मेरे पौधे पर भी यही बात लागू होती है। अगर मैं चाहूँ तो उसका साथ भी कर सकता हूँ, उसे भी कोई अस्वीकार नहीं करता। आ, ये बात तो अब हम जानते हैं कि ऊर्जा तो पौधों में भी होती है, लेकिन किस तरीके से सोल वर्ल्ड में पौधों का साथ होता होगा, इस चीज़ को समझना मुश्किल है और इस चीज़ को क्लियर भी नहीं किया गया है। इतना ज़रूर समझ में आ रहा है कि धरती पर जो कुछ भी आप देख रहे हैं सब ऊर्जा का गेम है। तो पौधों में भी ऊर्जा है, अलग स्तर की है, निम्न स्तर की है, बहुत ही जड़ है, लेकिन है ना। तो सोल वर्ल्ड में आपकी उसी ऊर्जा से मुलाकात क्यों नहीं हो सकती जब आप इस धरती पर उस ऊर्जा से इन्वॉल्व हैं? क्योंकि हम ऊर्जा का एक्सचेंज तो करते हैं ना, तो जब हम धरती पर ऊर्जा के साथ इन्वॉल्व हैं तो वो सोल वर्ल्ड में क्यों नहीं वजूद रखेगी? रखेगी। हाँ, लेकिन पौधों के मामले में तो पौधे रिटर्न तो नहीं करते ना हमें। हम चाहे उन्हें जितना भी प्यार और खुशी दें वो हमें रिटर्न तो नहीं करते उस रूप में जिस रूप में हम देते हैं। जानवर तो फिर भी उसी रूप में करते हैं। और ना ही पौधों में स्नायु तंत्र होता है जिसके ज़रिए वो दुख दर्द को महसूस कर सकें। अच्छा, एक और बहुत इंटरेस्टिंग सवाल था डॉक्टर न्यूटन का कि क्या पौधे की ऊर्जा कुत्ते की ऊर्जा बन सकती है या कुत्ते की ऊर्जा पौधे की ऊर्जा? यानी अब सीधा सा सवाल है ये कि पौधे का जन्म जानवर के रूप में और जानवर का जन्म पौधे के रूप में, क्योंकि है तो ऊर्जा ही, तो ऊर्जा क्या इस तरीके से जन्म ले सकती है? इस पर माध्यम ने डायरेक्ट जवाब दिया नहीं। और फिर उसने क्लियर भी किया कि ये बात उसने क्यों कही है। उसने कहा कि क्योंकि जीवन के प्रत्येक रूप की अपनी एक ऊर्जा का संग्रह होता है, यह ऊर्जा उसी ग्रह पर दूसरे भौतिक रूप में सीमा को पार नहीं करती है। अब इस चीज़ को हम बिल्कुल सरल बच्चों जैसी भाषा में कहें तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि पौधों में अपनी ऊर्जा होती है, जानवरों में अपनी ऊर्जा होती है, मनुष्यों में अपनी ऊर्जा होती है, और ये ऊर्जा कभी भी दूसरे भौतिक रूप में कन्वर्ट नहीं होती है। अगर पौधा जानवर के रूप में रीबर्थ लेगा तो उसकी ऊर्जा टोटली कन्वर्ट हो गई ना, बिल्कुल ही अलग ऊर्जा है। जानवर की ऊर्जा बिल्कुल अलग है, पौधे की ऊर्जा बिल्कुल अलग है, तो वो ऊर्जा बिल्कुल दूसरे रूप में परिवर्तित नहीं हो सकती। अब इसके इस जवाब से अभी बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं। एक सवाल ये भी खड़ा होता है कि अच्छा, अगर ऐसा है तो एक सवाल जो हम लोग करते रहते हैं कि क्या मनुष्य जानवर रूप में जन्म लेता है, तो इसका मतलब ये भी नहीं होता होगा, क्योंकि ऊर्जा का बदलाव तो ये वहाँ पर भी है ना।
एक प्लेनेट के ऊपर एक ऊर्जा जब जन्म ले रही है तो वो उसी प्लेनेट के रूप पर दूसरे रूप में जन्म नहीं ले सकती। लेकिन बहुत सारे प्लेनेट हैं, अनगिनत प्लेनेट हैं जहाँ पर ऊर्जा के अलग अलग रूप विद्यमान हैं। यहाँ पर जो पौधे की ऊर्जा है, यहाँ पर हमारे लिए वो निम्न स्तरीय है क्योंकि वो एक पौधा है, लेकिन कहीं कोई और प्लेनेट हो सकता है जहाँ पौधे की ऊर्जा कन्वर्ट होकर किसी मतलब ऊर्जा का स्तर वही रहेगा, लेकिन वो कुछ उसमें गुण अलग होंगे, उसके अनुरूप वो किसी और प्लेनेट पर वही ऊर्जा जन्म ले सकती है। सीधे सरल शब्दों में वो ये कहना चाह रहे हैं, मान लीजिए कोई जानवर है, वो इस धरती पर मृत्यु को प्राप्त हो जाता है और अब अगर वो मृत्यु के बाद किसी दूसरी योनि में आता है, जानवर बन के नहीं आता, किसी और योनि में आता है, मनुष्य या जैसी मनुष्य जैसी कुछ या पौधे जैसी निम्न स्तरीय, तो उसके लिए फिर उसका दूसरे प्लेनेट पर ही जाना होगा उसको, वो धरती पर ही उसी रूप में नहीं आएगा अगर उसका रूप परिवर्तित होता है तो। अगली कड़ी में भी हम थोड़ा बहुत जो कुमोई कुमोई के द्वारा जानवरों के विषय में जानकारी मिली है उसी का जिक्र करेंगे। वैसे ये बात थोड़ी तर्कपूर्ण भी लगती है क्योंकि अगर आपने जीवात्मा जगत के नियम बुक पढ़ी है तो उसमें भी आपने पढ़ा होगा कि जानवरों का सोल वर्ल्ड अलग है, मनुष्यों का अलग है। मुलाकात होती है, आपके अपने प्रिय जीव से मुलाकात होती है, लेकिन सोल वर्ल्ड में आपका सोल वर्ल्ड उनके सोल सोल वर्ल्ड में कोई इंटरफेरेंस नहीं है, आप उनके सोल वर्ल्ड में नहीं जा सकते हैं। वैसे इस तरह के भी बहुत वैज्ञानिक हुए हैं जिन्होंने पौधों के ऊपर, जानवरों के ऊपर, जानवरों के ऊपर तो बहुत ही रिसर्च हुई है कि किस तरीके से बहुत सारे जो दिन रात जानवरों से बेइंतहा प्रेम करते हैं उनके ट्रेनर, वो उनकी ज़बान तक समझ लेते हैं कि अब जीव कह रहा, क्या कह रहा है, जबकि उनकी ज़बान हम नहीं समझ सकते, वो समझ लेते हैं। इसके ऊपर भी बहुत सारी बुक्स लिखी गई हैं, लेकिन फिर भी इस सब्जेक्ट को समझना बहुत मुश्किल है क्योंकि जब हम मनुष्य के साथ क्या होता है मृत्यु के बाद की दुनिया में, उसे समझने के लिए हमें इतना मुश्किल होता है, इतनी मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि बड़ा ऐसे है ना कि अब मनुष्य तो हर चीज़ का सबूत दो, सबूत दो, सबूत चाहिए, ऐसे कहते हैं। तो अब सबूत की भी एक सीमा है। मैं तो अपनी तरफ से मैक्सिमम कोशिश करती हूँ कि जो चीज़ प्रूफ के साथ हो आप लोगों के सामने पेश की जाए, लेकिन इस तरह की बातों में प्रूफ को ढूंढना भी अपने आप में एक सीमा है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप सभी के साथ इस वीडियो के पिछले भाग का और अपने second channel path of happiness का लिंक शेयर किया हुआ है। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। एक बार डॉक्टर न्यूटन जब न्यूयॉर्क।